हम आदीशत्ती जगजननी की कथा सुनाते हैं मादुरगा की महिमा वेद पुराण बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदीभवानी माँ जे जगी कल्यानी माँ जे जगजननी आदीशत्ति माँ जग कल्यानी हो प्रेम तने का नमन आपको मात भवानी हो दुख हरनी सुख करनी माता आप कहाती हो निरंकार है जोति तुम्हारी दया बरसाती हो रूप अने को माता तेरे वेद बताते हैं दुष्ट नाशनी भगतों पर किरपावर साते हैं शैल पुत्री ब्रह्म चारडी चंद्र घंटा मा कुसमांडा असकंद माता कात्या यनी मा काल रात्री महगावरी सिधिदात्र कहाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मादुर गाकी महिमावेद पुराण बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदि भवानी मा, जे जगी कल्यानी मा जग दंबा तुम शेरों वाली पहाडा वाली हो शिव शंकर की अर धांग नी मात निराली हो सत्योग काल में राजा दच्छ की सुता हो कहलाई शिव की पतनी के कारण शक्ती हो बतलाई यग्यकुंड में देहत्याग फिर दूजा जन्म लिया परवत राजन नाम सुता को पारवती है दिया पिता अनिक्छा से शिव से मा विवाह रचाया था रिशी मुनी देवों ने फिर जैकार लगाया था आपकी महिमा बड़ी निराली वेद बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं मादुर गा की महिमा बेद पुराण बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदि भवानी मा जे जगी कल्यानी मा जे आदि भवानी मा जे जगी कल्यानी मा कनक बदन है मात आपका जौमन भाए हैं पीत वस्त्र माता के तन पर शोभा पाए हैं एक हाथ में पुष्प मात के दूजे में तलवार वरमुत राधारी माता कर दुष्टों का है संहार शिस तिलक माता के भगतों श्वैत तिलक राजे गले में मडियों की माला भगतों है जो साजे सिंग सवारी माता की जो बड़ी निराली हैं मुक्षदाइनी कष्ट नश्ट माहर ने वाली हैं महतेत्यों को संघारा ये वेद बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं मादुरगा की महिमा वेद पुराण बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदि भवा नी मा जे जगी कल्या नी मा जे आदि भवा नी मा जे जगी कल्या नी मा शुम्भन शुम्भन धरती पर कुहरा म मचाया था रिशी मुनी मानों और देवों को भी सताया था सभी देवता दैत्यों के फिर हो गए थे आधीन किन्तु भोले नाथ तो अपने तप में थे तबली फिर तो माता पारवती को सबने मनाया है क्रोध में आकर माता ने फिर रूप बनाया है रण में जाकर माता ने तो शुम्भ को मारा है तत पश्चात दैत्यन शुम्भ भी संहारा है सभी देवता आपके माता फिर गुड़ गाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मादुर गां की महिमा वेद पुराण बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदि भवानी मां जे जगी कल्यानी मां जे आदि भवानी मां जे जगी कल्यानी मां कई रूप में आकर माता अचरज दिखलायां चंड मुंड का काम तमाम आपसे हो पायां चंड मुंड संहार रूप वो चंडी है कहलाया जिसने आपको ध्याया माता उसने फल पाया रक्त भीज को आपने माता जब संहारा था कई रूप हैं बनाकर उसको भ्रम पहुँचाया था काली रूप में आकर सारा रक्त हिपी डाला जब जब भक्त बुलाए माता बनी हो प्रतिपाला रक्त वीज संहार किया ये वेद बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं मादुर गा की महिमा वेद पुराड बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदि भवानी मा, जे जगी कल्यानी मा अब आपको महिशासुर की कथा सुनाते हैं कैसे मारा माने उसको ये बतलाते हैं रंभदैत का महादैत सुत महिशासुर कहलाया ब्रम्हाजी से तपकर उसने इकवर था पाया कोई देवता दानों उसको मार नहीं पाये एक दिवस इंद्रासन पर है कब जालिया जमाये फिर तो त्रीदेवों की शक्ति माबन कर आई रूप अनोखा माता का जो दुरगा कहलाई कैसे मारा महिशासुर हम वो बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मादुरगा की महिमा वेद पुराण बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदि भवा नीमा जे जगी कलया नीमा जे आदि भवा नीमा जे जगी कलया नीमा माता को देवो ने अस्त्र शस्त्र प्रदान कियें दी है शक्तियां फिर माता को दुरगा नाम दियें सिंग सवार पे होकर माता रण में आई हैं की है गर्जना आकर रण में अतिचिल लाई हैं फिर तो माता महिशासुर से युद्ध हुआ भारी बदल बदल कर रूप मात से लणता अत्याचारी कभी वो मानाओ कभी वो भैसा बन कर है आता सिंग रूप में माप प्रहार करना वो चाहता कोटिश दानों माता से वह हमारे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मादुरगा की महिमा वेद पुराण बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदि भवानी माँ जे जगी कल्यानी माँ जे आदि भवानी माँ जे जगी कल्यानी माँ नो दिन तक ये चला युद्ध जो हुआ बड़ा भारी दसवे दिन मारा माताने है अत्याचारी फिर देवों ने माता की तो महिमा गाई है सब्तरशी गंधर्ब सुमन वर्सा करवाई है पावन गाथा माता की जो भी रसपान करे आदि भवानी कल्याडी फिर तो कल्याड करे डीयस पाल ने मादुरगा की कथा सुनाई है मुनेंद्र प्रेम जी सुमिर शारदा कलम चलाई है महिशा सुर मर्दिने की सब जैकार लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मादुरगा की महिमा वेद पुराड बताते हैं हम कथा सुनाते हैं जे आदि भवानी मा जे जगी कल्यानी मा जे आदि भवानी मा जे जगी कल्यानी मा